दोस्तों नमस्कार, welcome to the channel Banking Bandhu. आज हम आपके लिए एक बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो लेके आए हैं। Bank Of Baroda में जो Fixed Deposit है उसके क्या Rate Of Interest चल रहे हैं, general public as well as senior citizen, सारे Rate Of Interest आज हम आपके साथ डिस्कस करने वाले हैं। वीडियो शुरू करने से पहले जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि ऐसी अच्छी वीडियोस आपसे मिस ना हो। हम अपने चैनल पर रोज ऐसी वीडियोस कवर करते हैं जो आपको आर्थिक फायदा दें, बैंकिंग से रिलेटेड वीडियोस, फाइनेंस से रिलेटेड वीडियोस, इन्वेस्टमेंट, इंश्योरेंस, ऐसी सारी वीडियोस आपके लिए लेकर आते हैं जो आपको फ्यूचर में कोई भी अगर आपको फाइनेंशियल डिसीजन लेना है तो हमारी वीडियोस आपको हेल्प करेंगी। तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। शुरू करते हैं आज की वीडियो। आज की वीडियो जैसे हमने आपको बताया, Bank Of Baroda का क्या Rate Of Interest है Fixed Deposit के केस में। अगर आपको Fixed Deposit करना है Bank Of Baroda में तो क्या Rate Of Interest लगेंगे। आप फ्यूचर में भी ये चेक कर सकते हैं दोस्तों। आपने गूगल पे जाके बस Bank Of Baroda इस तरह से टाइप करना है, Bank Of Baroda, और ये Bank Of Baroda की ऑफिशियल वेबसाइट है जो आपके सामने खुल के आई है। तो ये ऑफिशियल वेबसाइट आपने खोलनी है। उसके बाद यहाँ देखिए नीचे आप स्क्रॉल करेंगे तो आ रहा है interest rates and service charges. आपने इस पे क्लिक करना है, interest rates and service charges. जैसे ही आप क्लिक करेंगे आपके पास ये दो ऑप्शन आए हैं, interest rates and charges, service charges and fees. जो Fixed Deposit के Rate Of Interest हैं वो आपको ये पहले वाले option interest rates and charges इसमें मिलेंगे। आपने एक्सप्लोर करना है इस पे। जैसे ही आप एक्सप्लोर करेंगे तो ये आपके Rate Of Interest खुल के आ जाएंगे। अगर आपको FD करानी है Bank Of Baroda में और जो FD का अमाउंट है, पहला हम डिस्कस करें दो करोड़ से नीचे, दो करोड़ से कोई भी अमाउंट नीचे का अगर आप Fixed Deposit कराएंगे तो उसके लिए क्या Rate Of Interest मिले, मिलेगा आपको। कॉलेबल और नॉन कॉलेबल एफडीज होती हैं दोस्तों, दो तरह की एफडीज होती हैं। कॉलेबल का मतलब ये होता है कि आप कभी भी उसको तुड़वा सकते हैं और पैसा आपके खाते में आ जाएगा। कुछ ना कुछ थोड़ी बहुत पेनल्टी लगेगी, लेकिन कभी भी आप तुड़वा सकते हैं और पैसा आपके खाते में आ जाएगा। वहीं दूसरी तरफ होती है नॉन कॉलेबल। नॉन कॉलेबल का मतलब ये है कि आप किसी भी केस में इस FD को ब्रेक नहीं कर सकते। आपको पहले से ये पता है कि आपको दो साल, तीन साल, पांच साल के लिए पैसा नहीं चाहिए, ये बैंक के पास ब्लॉक हो जाता है और किसी भी सीन में ये FD टूट नहीं सकती। लेकिन उसका फायदा ये होता है कि आपको Rate Of Interest में थोड़ा बहुत फर्क मिलता है, Rate Of Interest अच्छा मिलता है। तो सबसे पहले हम कॉलेबल वाली FD डिस्कस करते हैं। कॉलेबल यानी आप कभी भी उसको तुड़वा सकते हैं।
दो करोड़ से नीचे की अगर आपको FD करानी है, देखिए दोस्तों मिनिमम सेवन डेज के लिए होती है कोई भी FD, जब भी आप कराते हैं तो मिनिमम सेवन डेज के लिए FD बनती है। तो अगर सात से चौदह दिन के लिए आपको FD बनवानी है तो 2.8 परसेंट, दो अस्सी का Rate Of Interest, पंद्रह से पैंतालीस भी दो अस्सी, अगर छियालीस दिन से नब्बे दिन 46 टू 90 डेज कराना है तो तीन सत्तर का Rate Of Interest मिलेगा। 91 डेज से 180 दिन 3.7। फेवरेबल ये होगा कि कम से कम एक साल की FD जरूर करवाई जाए, क्योंकि कम समय, जितने कम समय के लिए आप कराएंगे उतना Rate Of Interest आपको कम मिलेगा। तो कोशिश कीजिए कम से कम एक साल के लिए तो FD जरूर हो। 181 डेज से लेके 270 दिन, 270 दिन तक 4.30 परसेंट, चार तीस का Rate Of Interest है। और 271 यानी 271 डेज से लेके लेस देन वन ईयर, एक ईयर से अगर एक भी दिन कम है तो 4.40 परसेंट एक साल के लिए अगर आप कराते हैं। दोस्तों ये सबसे मेन पॉइंट है, अगर आप एक साल के लिए अपनी FD कराते हैं तो 4.90 यानी 4.90 का Rate Of Interest आपको मिलेगा। एक साल से ऊपर, एक साल से ऊपर चाहे वो एक दिन भी हो तब भी जो Rate Of Interest आपको मिलेगा वो पांच परसेंट मिलेगा। एक साल से 400 दिन तक अगर आप अपनी FD का पैसा ब्लॉक करते हैं बैंक के पास तो आपको 5 परसेंट का Rate Of Interest मिलेगा Bank Of Baroda में। 400 दिन से दो साल तक, 400 डेज से लेके टू इयर्स के अगर स्पैन में आप अपनी FD करते हैं तो 5 परसेंट, यहाँ पे भी आपको 5 परसेंट मिल रहा है और 400 डेज तक कर रहे हैं तब भी 5 परसेंट मिल रहा है। दो साल से तीन साल के बीच की अगर आपकी FD है तो 5.1, पाँच दस का Rate Of Interest, तीन से पांच साल में पांच पच्चीस, पांच साल से दस साल तक पांच पच्चीस और दस साल से ऊपर अगर आप करते हैं तो उसमें थोड़ा सा Rate Of Interest कम हो जाता है, 5.10 परसेंट हो जाता है। उसके बाद हम देख लेते हैं दोस्तों नेक्स्ट जो है, यहां पे जो हम आपके साथ डिस्कस कर रहे हैं वो है Baroda tax saving term deposit. अब यहां पे टैक्स सेविंग का मतलब क्या है? टैक्स सेविंग का मतलब ये है, जब भी आप अपनी कोई Fixed Deposit या आरडी वगैरह कराते हैं तो बैंक आपका टीडीएस काटता है। तो ये जो डिपॉजिट है ये टैक्स फ्री है, यानी इसका जो इंटरेस्ट आपको मिलेगा उस पर आपको टैक्स नहीं देना पड़ेगा। लेकिन मिनिमम पांच साल के लिए आपका लॉक इन पीरियड होता है, पांच साल तक अपनी FD नहीं तोड़ सकते हैं। तो अगर आपको ये जो अपनी Fixed Deposit है वो टैक्स सेविंग स्कीम में करानी है पांच साल तक के लिए, दोस्तों, दूसरा फायदा ये है टैक्स सेविंग टर्म डिपॉजिट का कि जो फायदा आपको 80C के अंडर मिलता है, अगर आपको टैक्स बचाना होता है तो आप लाइफ इंश्योरेंस में लगाते हैं अपना पैसा या कोई और पॉलिसी लेते हैं जिससे आपकी टैक्स सेविंग हो पाए। तो ये जो Baroda tax saving term deposit है, इसका भी पर्पस यही है कि 80C के अंडर जो आपको टैक्स बेनिफिट मिलता है वो भी आपको इसमें मिलेगा। अगर आप पांच साल के लिए अपनी FD कराते हैं, दो करोड़ तक की FD है, तो आपको जो Rate Of Interest मिलेगा वो 5.25 मिलेगा। अगर आप सीनियर सिटीजन है तो 5.75 मिलेगा। पांच साल से दस साल के लिए अगर आप FD कराते हैं तब भी आपको Rate Of Interest 5.25, लेकिन अगर आप सीनियर सिटीजन हैं तो Rate Of Interest बहुत अच्छा है, 6.25%। अब हम बात करते हैं non callable FD. Non callable FD आपको जैसे भी बताया, इसमें भी लॉक इन पीरियड होता है, आप किसी भी कंडीशन में अपनी FD ब्रेक नहीं कर सकते, लेकिन आप उस FD के अगेंस्ट लोन जरूर ले सकते हैं बैंक से। तो नॉन कॉलेबल में आपका पैसा बैंक के पास ब्लॉक रहेगा, इसलिए बैंक आपको कुछ परसेंट Rate Of Interest ज्यादा देता है। अगर आप एक साल के लिए अपना पैसा जमा करा रहे हैं तो 4.95%, एक साल से 400 दिन के लिए 5.05%, 400 दिन से दो साल के लिए 5.05, दो साल से तीन साल के लिए 5.15, तीन साल से पांच साल की अगर आप FD करा रहे हैं नॉन कॉलेबल में Bank Of Baroda में 5.35% मिलेगा और पांच से दस साल के लिए भी 5.35% मिलेगा। तो आप कंपेयर कर सकते हैं कि कॉलेबल और नॉन कॉलेबल में 0.1, 0.2% का डिफरेंस है, क्योंकि यहाँ पे आप उसको FD को ब्रेक नहीं करवा सकते, इसलिए बैंक आपको Rate Of Interest थोड़ा सा ज्यादा दे रहा है। तो दोस्तों, उम्मीद करते हैं आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अपने बाकी दोस्तों के साथ भी इसे जरूर शेयर कीजिए, चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि ऐसी वीडियोस आपसे मिस ना हो। हम हर महीने ऐसी वीडियोस अपने चैनल पे डालते हैं जो कि आपको हर बैंक के Rate Of Interest से अपडेट रखे। आपका दिन शुभ हो, धन्यवाद।